बीरवार को आईटियाई से लियाना के विद्यार्थियों ने पंचरुखी बाजार में रैली निकाल कर लोगों को प्लास्टिक के थैले हटाने एवम कपड़े के थैले अपनाने का संदेश दिया इस रैली में विधाईक अरविंदर दिमान ने भी भाग लिया इस से पहले भी पंचरुखी बाजार में पंचरुखी व्लोग एवम बाल विकास परियोजना अधिकारी के सोजन्य से दरजनों बार सुचता अभियान एवम प्लास्टिक हटाओ के बारे रैली निकाली जा चुकी है सेमिनार लगाए जा चुके हैं हर बार लोगों को नारे लगा कर जागरुख किया जा चुका है लेकिन हकीकत में पंचरुखी बाजार का आलम ऐसा है कि हर जगा गंदगी के धेर लगे हुए हैं प्लास्टिक हर गली वच रहे पर देखा जा सकता है क्या मातर रैलिया निकालने से ही बाजार में पलास्टिक और गंदगी हट जाएगी सासन और प्रसासन भी रैलिया निकालकर हकीकत से मुह मोल लेते हैं आज माननी विधायक भी रैलिय में मुझूद थे उन्होंने भी सब देखा होगा उमीद है कि इस रैलिय के बाद पंचुकी बाजार से गंदगी और पलास्टिक जरूर हटेगा पी आर निउस से होगी ब्रीज धिमान की रिपोर्ट